सो, इस क्वेश्चन में हम पहले पावर्स को मल्टीप्लाई करेंगे, देन हम इसको सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन मैं आपको करके बता रही हूँ, तो आप उसको अपनी नोटबुक में कॉपी कर लीजिएगा। क्लियरली आपको नज़र आ रहा है कि 4 की पावर 3 है और 3 की पावर का भी क्या है, स्क्वायर है। इनके दरमियान कोई ब्रैकेट नहीं है। इट मीन्स कि अगर मैं इसको लिखूँ 4 और 3 का स्क्वायर कितना होता है, 3 का स्क्वायर होता है 9 डिवाइडेड बाय 4, और 2 को जब हम 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करते हैं तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, इट मीन्स 4 की पावर 8। अब यहाँ पे डिवाइडेड का साइन है, इसलिए 4 की पावर 9 डिवाइडेड बाय 4 की पावर 8, यही मतलब है इसका। अब अगेन देख लीजिए बेसिस सेम हो गई हैं, तो मैं एक ही दफ़ा 4 लिखूंगी, 9, ये प्लस 8 है, ऊपर आके क्या हो जाएगा माइनस 8। इट मीन्स 4 की पावर क्या बची है 1, तो 1 लिखना ज़रूरी नहीं होता, इसलिए सिर्फ 4 जो है वो इसका आंसर है। सो स्टूडेंट ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है। जो पार्ट मैंने कराया है वो कॉपी करेंगे आप लोग और रिमेनिंग पार्ट जो है उनको खुद से सॉल्व करेंगे। सो स्टूडेंट अब जो हमारे पास एक्सरसाइज है, exercise 2.8 on page number 48। This is also an important exercise and it is last exercise of chapter 2। Question number 1 is rationalise the denominator. Rationalise को हम कॉन्जुगेट भी कहते हैं। कॉन्जुगेट मैंने आपको इससे पहले सवाल में भी निकालना बताया है एक्सरसाइज में। अब इस क्वेश्चन में आपको इसको रेशनलाइज ही करना है, यानी इसका कॉन्जुगेट निकालना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, solution 1 upon 2 plus root 3 as it is लिखा है मैंने, और रेशनलाइज करने के लिए मैंने आपको बताया था कि जो डिनोमिनेटर होता है उसी से मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं। सो 2 प्लस रूट 3, सॉरी साइन चेंज हो जाता है इसका, एंड 2 माइनस रूट 3 मीन्स अपोजिट साइन के साथ जो है वो इसको हम डिवाइड करते हैं। अब ये दोनों वैल्यूज़ आपस में मल्टीप्लाई हो रही हैं। 2 माइनस रूट 3 जब 1 से मल्टीप्लाई होगा तो 2 माइनस रूट 3 एज इट इज़ आ जाएगा, और ये दोनों जब आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो 2 2 से मल्टीप्लाई होगा, 2 2 ज़ा 4 प्लस माइनस माइनस और रूट थ्री रूट थ्री। आप जानते हैं दोनों रूट थ्री हैं, रूट के अंदर हैं, सेम नंबर्स हैं, तो जब सेम नंबर होते हैं तो पेयर बन जाता है और वो रूट से बाहर आ जाता है। इट मीन्स कि ये सिर्फ रह जाएगा 4 माइनस 3। इसके बाद 2 माइनस रूट थ्री डिवाइडेड बाय 4 में से 3 माइनस करते हैं तो क्या आएगा 1। नीचे 1 लिखना ज़रूरी नहीं होता, इसलिए 2 माइनस रूट थ्री जो है ये हमारा क्या हो गया आंसर। नेक्स्ट पार्ट देखिए इसका, अगेन 1 अपॉन 3 माइनस 2 रूट 2, जब हम रेशनलाइज करेंगे तो ये हो जाएगा 3 प्लस 2 रूट 2 डिवाइडेड बाय 3 प्लस 2 रूट 2। अब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे, 3 प्लस 2 रूट 2 जब 1 से मल्टीप्लाई होगा 3 प्लस 2 रूट 2 एज इट इज़ आ जाएगा, और जब 3 3 से मल्टीप्लाई होगा तो 3 3 ज़ा Nine minus plus minus two two ज़ा फोर और अगेन ये टू टू आपस में जब रूट टू मल्टीप्लाई होंगे तो ये खाली टू रह जाएगा। Then three plus two root two as it is आ जाएगा हमारे पास। नाइन माइनस फोर टू ज़ा eight. So students three plus two root two, nine में से एट माइनस करेंगे तो वन, वन लिखना ज़रूरी नहीं होता इसलिए three plus two root two. This is your required answer. So इस क्वेश्चन के थ्री पार्ट्स थे जिसमें से दो पार्ट्स मैंने, तो इसका रिमेनिंग जो वन पार्ट है वो आप लोग खुद से होमवर्क में करेंगे। सो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर टू है अब हमारे पास, if x is equals to two minus root three, अगर x की वैल्यू टू माइनस रूट थ्री है, find the value of x plus one upon x and x square plus one upon x square. आपको x की वैल्यू गिवन है और आपने ये दोनों वैल्यूज मालूम करनी है। सबसे पहले हम ये क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। सॉल्यूशन इसका किस तरीके से करेंगे, आपको गिवन क्या है, x की वैल्यू आपको दी हुई है टू माइनस रूट थ्री। तो आप गौर से देख सकते हैं आपको x plus one upon x मालूम करना है, लेकिन x तो आपको दिया हुआ है और वन अपॉन एक्स आपके पास नहीं है। तो जाहिर सी बात है आप पहले क्या मालूम करेंगे, वन अपॉन एक्स। अगर मैं कहूँ इस x के नीचे कोई भी नंबर नहीं है तो वन है, तो मैं इसको अगर इन्वर्स करके लिख दूं तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा, one upon x is equals to, ये भी इन्वर्स हो जाएगा one upon two minus root three. और आप जानते हैं जब इस तरीके से कंडीशन आ जाती है तो हम इसको रेशनलाइज करते हैं और रेशनलाइज करने के लिए ये हो जाएगा two plus root three divided by two plus root three, minus था तो प्लस हो जाएगा। Now one upon x is equals to two plus root three जब वन से मल्टीप्लाई होगा तो two plus root three and two two ज़ा फोर माइनस प्लस माइनस और root three root three means three. So मैं यहीं लिख रही हूँ two plus root three divided by one, क्योंकि फोर में से थ्री माइनस किया तो one. So one upon x is equals to two plus root three. So हमारे पास वन अपॉन एक्स की वैल्यू आ गई है two plus root three. X हमको गिवन था, वन अपॉन एक्स हमने फाइंड आउट कर लिया। तो हम सबसे पहले क्या मालूम कर लेंगे, now x plus one upon x is equals to, x की वैल्यू क्या है two minus root three, plus है तो मैं यहाँ प्लस का साइन लगा रही हूँ। वन अपॉन एक्स किसके बराबर है, two plus root three, minus root three plus root three cancel. So x plus one upon x किसके बराबर हो गया, two and two four. So x plus one upon x की वैल्यू जो है वो हमको मिल गई है, एक वैल्यू आ गई है। सेकंड आपको क्वेश्चन में बोला है कि x square plus one upon x square की वैल्यू आपने फाइंड आउट करनी है, तो हम इस वैल्यू पे क्या कर देंगे, स्क्वायरिंग कर देंगे।
Squaring on both sides. Squaring करने से ये हो जाएगा x plus one upon x पर स्क्वायर इज इक्वल्स टू फोर पर भी स्क्वायर। आप जानते हैं जब स्क्वायर आता है तो हम आइडेंटिटी यूज़ करते हैं। आइडेंटिटी कौन से यूज़ करेंगे? हमारे पास a plus B का स्क्वायर बराबर होता है किसके? A square plus two a b plus b square. ये आइडेंटिटी आपने क्लास सेवन और क्लास एट में भी पढ़ी होगी। तो इट मीन्स ए हमारा क्या हो गया? एक्स, और बी हमारे पास क्या आ गया? वन अपॉन एक्स। तो मैं लेफ्ट हैंड साइड पर ये आइडेंटिटी ओपन करूँगी, a square plus two a b plus b square is equals to four का स्क्वायर क्या होता है? तो यहाँ आ जाएगा सिक्सटीन। ए की जगह मैंने लिख दिया है एक्स, एक्स, और बी की जगह मैं लिख रही हूँ one upon x, one upon x. So student x का स्क्वायर क्या हो जाएगा? एक्स स्क्वायर प्लस ये एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचेगा खाली टू एंड प्लस ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स स्क्वायर, क्योंकि वन का स्क्वायर वन ही होता है इसलिए मैं सिर्फ एक्स पे स्क्वायर लगा रही हूँ। Again sixteen x square plus one upon x square, इसकी हमें वैल्यू मालूम करनी है इसलिए प्लस टू यहाँ आके क्या हो जाएगा? Minus two. So x square plus one upon x square is equals to sixteen minus two is fourteen. So पहले हमारे पास x plus one upon x की वैल्यू आ गई थी फोर और x square plus one upon x square आ गया fourteen. This is our required answer. So student question number one के मैंने दो पार्ट आपको कराए हैं, थ्री भी आप खुद करेंगे। इसका सेकंड क्वेश्चन मैंने कराया है सेम इसी मेथड से question number three, question number four, question number five और क्वेश्चन नंबर सिक्स होंगे। सेम यही मेथड जो है वो फॉलो होगा। और इसके बाद मैं आपको जो क्वेश्चन है वो मैं करा रही हूँ। सो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेवन है, if one upon x is equals to seven plus four root three, find the values of x square plus one upon x square and x square minus one upon x square. अब इस क्वेश्चन में आपको क्लियरली नजर आ रहा है कि वन अपॉन एक्स दिया हुआ है लेकिन एक्स गिवन नहीं है, तो हमें क्या मालूम करना होगा? एक्स। सो गिवन क्या है हमको? One upon x is equals to seven plus four root three, और हमें क्या चाहिए? एक्स। तो जाहिर सी बात है अगर मैं इस एक्स को इन्वर्स कर दूं इट मीन्स इसके नीचे कोई भी नंबर नहीं है और इस एक्स के ऊपर तो वन यहाँ पे दिया हुआ ही है। जब मैं इसको इन्वर्स करूँगी तो ये हो जाएगा एक्स और ये हो जाएगा one upon seven plus four root three. Again यही कंडीशन आ गई तो हम रेशनलाइज करेंगे, mean seven minus four root three divided by seven minus four root three.
अब जब हम मल्टीप्लाई करेंगे इसको seven minus four root three को जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे then it will be seven minus four root three, then seven seven ज़ा forty nine plus minus minus four four ज़ा sixteen and three root three multiply by root three then it will be three. So x is equals to seven minus four root three forty nine minus sixteen three ज़ा forty eight. So again seven minus four root three divided by one. So x की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई है, seven minus four root three. वैसे तो हमको इसमें x plus one upon x या x minus one upon x मालूम करने को नहीं कहा, लेकिन जब दोनों वैल्यूज़ प्लस की आएंगी जब भी हम उनका स्क्वायर निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं मालूम कर रही हूँ x plus one upon x is equals to x कितना आया है मेरे पास, seven minus four root three, यहाँ पे हमारे पास x आया और वन अपॉन एक्स हमें कितना गिवन है, ये प्लस है तो मैं यहाँ प्लस का साइन लगा रही हूँ और वन अपॉन एक्स की value seven plus four root three, minus four root three plus four root three cancel, so x plus one upon x कितना आ गया है, सेवन एंड सेवन फोर्टीन। इसके बाद मैं मालूम करूंगी x minus one upon x, x minus one upon x, x क्या था हमारे पास स्टूडेंट्स जी, x था हमारे पास जो हमने फाइंड आउट किया seven minus four root three. अब ये माइनस का साइन है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस, और वन अपॉन एक्स हमें क्या गिवन था seven plus four root three. Okay, तो यहाँ पे आपको क्लियर नज़र आ रहा है माइनस। अच्छा जी, जब ये माइनस का साइन होता है तो मैं एक बात क्लियर कर दूं, कोई वैल्यू माइनस में आती है तो हम यहाँ पे फिर ब्रैकेट में लेते हैं उसको, क्योंकि माइनस जो है वो दूसरे साइन से मल्टीप्लाई होता है। तो ये जाएगा seven minus four root three, minus को सेवन से करेंगे तो minus seven and minus plus minus four root three. Now plus seven minus seven cancel हो जाएगा, minus minus plus, sign minus का रहेगा, four and four eight root three. So ये वैल्यू आ गई हमारे पास x minus one upon x की। अब हमें मालूम क्या करना है, जो हमें असल वैल्यूज मालूम करनी है वो क्या है, x square plus one upon x square. पहले हमें ये मालूम करना है, तो मैं x plus one upon x कितना आया था हमारे पास स्टूडेंट्स, फोर्टीन।
Again squaring on both side, same वही मेथड जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया था, x plus one upon x पर square is equals to fourteen पर स्क्वायर। अगेन आइडेंटिटी यूज़ करेंगे हम, ए प्लस बी का square is equals to A square plus two A B plus B square. So student इसके आगे सेम मेथड फॉलो करते हुए आप इसको सॉल्व करेंगे। सो, अब हमें जो मालूम करना है वो क्या है, x square minus one upon x square, ये वैल्यू हमें मालूम करनी है। और x minus one upon x हमारे पास आया था minus eight root three. So student जैसा कि आप जानते हैं, जो आइडेंटिटी हम जानते हैं A square minus B square बराबर होती है किसके, ए प्लस बी के और ए माइनस बी के। तो ए माइनस बी तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है x minus one upon x की फॉर्म में, क्योंकि हम ले लेंगे ए हमारा बराबर होगा एक्स के और बी बराबर होगा वन अपॉन एक्स के। तो हम जानते हैं x plus one upon x जो है वो हमारा किसके बराबर आया था, फोर्टीन के बराबर आया था। सो नाउ हमारे पास हम फॉर्मूला क्या लिखेंगे, ये आइडेंटिटी हम यूज़ करेंगे तो ए स्क्वायर की जगह x square minus one upon x square बराबर होगा किसके, x plus one upon x के और x minus one upon x के। So x plus one upon x किसके बराबर है, फोर्टीन के, और x minus one upon x किसके बराबर है, माइनस एट रूट थ्री के। सो स्टूडेंट्स जब हम फोर्टीन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, minus one hundred and twelve root three. So this is our required answer for x square minus one upon x square. So students again अपनी बुक में आ जाइए, आप देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वो मैं आपको करा चुकी हूँ। क्वेश्चन नंबर एट सेम इसी मेथड से होगा, सिर्फ आपको इसमें क्या मालूम करना है, B four plus one upon B four. जिस तरीके से आपने पिछले क्वेश्चन में x square plus one upon x square मालूम किया था, तो x square plus one upon x square suppose करिए अगर आपके पास आंसर आया है सिक्सटीन, तो आप उसका अगेन स्क्वायर कर देंगे। जब आप उसकी अगेन स्क्वायरिंग करेंगे तो वो स्क्वायर से क्या हो जाएगा, x four plus one upon x four. Again identity apply करेंगे। कोशिश कीजिएगा आपसे आसानी से ये क्वेश्चन हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन तक आपने एज इट इज़ यही करने हैं और क्वेश्चन नंबर टेन जो है इसका सिर्फ फर्स्ट पार्ट करना है, बी पार्ट इसका नहीं करना और लास्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन भी नहीं करना। सो स्टूडेंट्स चैप्टर नंबर टू जो है वो हमारा कंप्लीट हो गया है। होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा और बहुत neat and clean proper way में काम कीजिएगा। Thank you.